ओके गाइस, तो आज Lenovo की ThinkPad सीरीज की ई सीरीज और एल सीरीज के दो लैपटॉप की अनबॉक्सिंग और रिव्यू इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। और ThinkPad जो सीरीज है वो कमर्शियल ग्रेड के लैपटॉप्स बनाती है। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि कमर्शियल सेगमेंट के लैपटॉप और कंज्यूमर सेगमेंट के लैपटॉप में क्या डिफरेंस होता है, तो उसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बना रखी है। आई बटन में मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप जाके देख सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं कैसा मेरा एक्सपीरियंस रहा इन दोनों लैपटॉप के साथ। अनबॉक्सिंग कर लेते हैं फटाफट और उसके बाद डिटेल में बात करते हैं स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो बॉक्स ओपन करते ही दो पावर केबल हमें देखने को मिल जाती है और इसके बाद टाइप सी के 65 वॉट के चार्जर हमारे को यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। अगर बात करते हैं बॉक्स के अंदर और क्या देखने को मिलता है, तो फटाफट ये फोम को हम हटा लेते हैं और एक ये लैपटॉप, एक ये दूसरा लैपटॉप और एक सेटअप गाइड। तो दोनों लैपटॉप के फ्रंट की अगर मैं बात करूं तो देखने में ऑलमोस्ट आइडेंटिकल लगते हैं, एक जैसी आपको फील आएगी, लेकिन अंदर से काफ़ी कुछ डिफरेंस आपको देखने को मिल जाता है। और यार एक चीज़ तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि ये लैपटॉप आपने बहुत सारे प्रोफेशनल्स के हाथ में ज़रूर देखा होगा। और Lenovo की ThinkPad सीरीज के अंदर एक बात जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, एक तो यहाँ पर आपको मेटल अलॉय हिंजेस देखने को मिल जाते हैं जो 180 डिग्री तक आप जिनको खोल सकते हैं। दूसरा, यहाँ पर आपकी सेफ्टी और सिक्योरिटी और प्राइवेसी को काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। जैसे कि वेबकैम की अगर बात करूं तो यहाँ पर आपको एक प्राइवेसी शटर जो है वो देखने को मिल जाएगा और साथ ही आपको पावर बटन के अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाता है। अच्छा, मैंने ये दोनों लैपटॉप क्यों लिए उसके पीछे बड़ा सिंपल सा रीज़न है यार, मुझे अपने बिजनेस में कुछ लैपटॉप्स की ज़रूरत थी तो चार पांच लैपटॉप मैंने बाय करे हैं। उनमें से दो लैपटॉप ये ThinkPad सीरीज़ के हैं और सबसे स्ट्रॉन्ग रीज़न जो है वो इनका पावरफुल प्रोसेसिंग यूनिट है। यहाँ पर आपको एक AMD Ryzen Pro processor देखने को मिल जाता है जो कि AMD exclusive 7 nanometer की Zen 2 आर्किटेक्चर पे बेस्ड है। और यार 7 नैनोमीटर की फिनफिट टेक्नोलॉजी पे बेस्ड होने की वजह से एक बात तो आप लोग भी जानते हैं कि काफ़ी अच्छी आपको परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है। At the same time efficiency भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएगी, क्योंकि कंपटीशन में जितने भी प्रोसेसर है आज की तारीख में 7 नैनोमीटर की फिनफिट टेक्नोलॉजी पे तो विंडोज़ के अंदर कोई भी आपको देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पर आपको इसकी वजह से एक अच्छा खासा बैटरी बैकअप भी देखने को मिल जाता है। मेरे को इस ThinkPad के अंदर 15 घंटे के आसपास का बैटरी बैकअप देखने को मिल रहा है, जो कि यार मेरे हिसाब से इंसेन है। एक दिन आपका बड़े आराम से लैपटॉप निकाल देता है अगर आप हैवी टास्क भी करते हो। और परफॉर्मेंस तो एक सॉलिड रीजन है ही इन लैपटॉप्स को लेने का। बाकी बात करूँ मैं सेफ्टी और सिक्योरिटी की, तो ये दूसरा मेन रीजन रहा मेरा इन लैपटॉप को लेने का, क्योंकि वेबकैम के अंदर तो मैंने आपको दिखाई दिया प्राइवेसी शटर है, इसके अलावा फिंगरप्रिंट स्कैनर भी आपको देखने को मिल जाता है। लेकिन जिस चीज़ ने मुझे सबसे ज़्यादा इंप्रेस किया वो है यहाँ पर चिप लेवल की सिक्योरिटी का होना।
गाइज यहाँ पर आपको AMD Pro Security जो है वो देखने को मिल जाती है और इसका सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि नॉर्मली जितने भी लैपटॉप्स होते हैं, जब विंडोज़ आ जाती है उसके बाद एंटीवायरस काम करना शुरू करता है, तब जाके आपको सेफ्टी मिलनी स्टार्ट होती है। लेकिन यहाँ पर जैसे आप पावर बटन को प्रेस करते हैं इंस्टेंटली आपको सिक्योरिटी मिलनी स्टार्ट होती है। चिप लेवल सिक्योरिटी है, हार्डवेयर बेस्ड सिक्योरिटी है। और सबसे अच्छी बात यह है कि AMD की तरफ से आपको नेक्स्ट दो साल के लिए गारंटीड प्लान्ड सॉफ्टवेयर स्टेबिलिटी जो है वो देखने को मिल जाती है। तो कहने का मतलब है पीस ऑफ माइंड है, क्योंकि यार विंडोज जितनी मर्जी बारी उड़ जाए, सॉफ्टवेयर चले जाए, तो आप बार बार ही उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन बिजनेस के अंदर data is the most important thing. अगर डेटा चला जाए या हैक हो जाए तो यार वहां पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो यहाँ पर डेटा की सिक्योरिटी तो आपको देखने को मिल ही रही है, साथ ही लैपटॉप भी आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है। और ये जो सेवन नैनोमीटर की फिनफिट टेक्नोलॉजी पे based AMD Ryzen Pro 4000 series का प्रोसेसर है, यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस भी कमाल धमाल देखने को मिल जाती है। दोस्तों बात करूँ अगर मैं डिस्प्ले की तो इन दोनों लैपटॉप्स के अंदर आपको 14 इंचेस का फुल एच डी प्लस का डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले से मुझे कोई भी शिकायत नहीं है, अच्छे खासे पंची कलर्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। बल्कि अगर मैं एल फोर्टीन की बात करूं तो यहाँ पर आपको काफ़ी नैरो बेजल्स देखने को मिल जाते हैं, जिसकी वजह से आपको काफ़ी अच्छा सिनेमेटिक एक्सपीरियंस भी हो जाता है। रैम और स्टोरेज की बात करूं तो एल फोर्टीन के अंदर मेरे को आठ जी बी की रैम देखने को मिलती है, जिसके अंदर seven point two three G B जो है वो यूजेबल है। और अगर मैं बात करूं ई सीरीज ई फोर्टीन की तो यहाँ पर मुझे सिक्सटीन जी बी की रैम जो है वो देखने को मिल जाती है, इसमें से पंद्रह पॉइंट चार जी बी की रैम जो है मैं यूज़ कर सकता हूँ। बाकी दोनों ही लैपटॉप्स के अंदर आपको एस एस डी का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी आपको दोनों ही लैपटॉप्स के अंदर देखने को मिल जाती है। तो परफॉर्मेंस के अंदर तो मुझे कोई भी प्रॉब्लम जो है वो देखने को नहीं मिली। प्रोसेसर की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर एल फोर्टीन के अंदर मेरे को A M D Ryzen five forty five hundred U processor देखने को मिलता है। वहीं पर अगर मैं ई फोर्टीन की बात करूं तो यहाँ पर AMD Ryzen five Pro four six five zero U processor देखने को मिलता है। और दोनों ही लैपटॉप्स के अंदर मुझे AMD Radeon के ग्राफिक्स जो है वो ऑन बोर्ड देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों बात करूं अगर मैं ऑपरेटिंग सिस्टम की तो दोनों ही लैपटॉप्स के अंदर मुझे विंडोज टेन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। 64 बिट पे बेस्ड ये ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो 64 बिट पे बेस्ड सारे सॉफ्टवेयर, गेमिंग या एप्लीकेशन जो अगर आप यहाँ पे चला सकते हैं तो कोई भी प्रॉब्लम आपको आने वाले नहीं है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि काफ़ी पावरफुल ये लैपटॉप है। और ये सिक्सटीन जी बी रैम वाला वेरिएंट जो है मैंने कोडिंग के लिए स्पेशली जो है वो लिया है, तो यहाँ पर कोडिंग जो है वो काफ़ी अच्छी हो पा रही है क्योंकि इसको मैं पिछले डेढ़ हफ्ते के आसपास से जो है यूज़ भी कर रहा हूँ। यहाँ पर आठ जी बी वाला रैम जो है वो नॉर्मल काम के लिए मैंने, नॉर्मल इस्तेमाल के लिए मैंने लिया है। और दोस्तों बात करूँ अगर मैं कीबोर्ड की तो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा लेआउट जो है वो कीबोर्ड का देखने को मिल जाता है। साथ ही सेंटर में आपको एक ये रेड बटन देखने को मिल जाएगा जो कि माउस के पॉइंटर के लिए काम करता है, और उसके ठीक नीचे आपको ट्रैक पैड भी देखने को मिल जाता है स्पेस बार के नीचे, जहां पर आपको मल्टी जेस्चर टच सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। दोस्तों बात करूं अगर मैं पोर्ट्स की तो लगभग सभी पोर्ट्स आपको यहां पर देखने को मिल जाते हैं, चाहे मैं टाइप सी के सपोर्ट की बात करूं या यूएसबी 3.2 की बात करूं या 2.0 की बात करूं।
3.5 mm जैक की बात करूं या फिर RJ45 connector की बात करूं। और क्योंकि कमर्शियल ग्रेड का लैपटॉप है तो यहाँ पर आपको डेडिकेटेड HDMI port भी देखने को मिल जाता है, तो प्रेजेंटेशन वगैरह अगर देनी है, प्रोजेक्टर से इसको कनेक्ट करना है तो भी आपको कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। गाइज ओवरऑल अगर मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करता हूँ लेनोवो के ThinkPad सीरीज के साथ, तो ये बहुत ही रफ एंड टफ लैपटॉप है। काफ़ी अच्छी स्पेसिफिकेशन आपको देखने को मिल जाती है और अगर आप बिजनेस यूज़ के लिए किसी लैपटॉप को देख रहे थे, definitely you can go for the ThinkPad series. एक स्ट्रॉन्ग बिल्ड क्वालिटी वाला लैपटॉप तो आपको देखने को मिलता ही है, साथ ही आपको सेफ्टी और सिक्योरिटी के भी सारे फीचर्स यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो गाइज ये था इन दोनों लैपटॉप्स को लेके मेरा फर्स्ट इंप्रेशन और क्यों मैंने इन लैपटॉप्स को बाय किया। बाकी एक डिटेल्ड रिव्यू जो है वो बहुत जल्दी चैनल पे आ जाएगा दोनों लैपटॉप्स का। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, या फिर अगर पर्सनली आप मुझसे बात करना चाहते हैं, कोई एडवाइस देना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। मेरा Instagram आईडी है टेक अंडरस्कोर वानी, वहाँ पर मैं रेगुलर लाइव भी आता रहता हूँ, तो आपसे बात करता रहूँगा। इसी तरीके के वीडियोस देखने के लिए चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा अगर नहीं किया है, बेल आइकन भी दबा दीजिएगा और वीडियो अगर अभी तक देख रहे हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। लगातार आपके लिए ऐसे ही वीडियोस मैं लेके आता रहता हूँ। मिलता हूँ आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो के अंदर।